असलाम अलेकूम है आप लोग आपका मेरे चैनल पर वैलकम है मैं आज आपके लिए एक पिका कार्ड डिडिंग लिखे आई हूं जिसका टॉपिक है अगर आपके सिच्वेशन के साथ राजनेट करती है तो अच्छी बात है वरना आपने इसको पूरी तरह से एक्णॉर करना है आप इसके बारे में जानना चाहते हैं उसके चहराव अपने माइंड में लेकि आई और जिसके स्च जाधा आप प्रॉण हो रहे हैं वह वाली पाई श्टाइड कर लीजिए आप वीडियो को सीजिए पाउस सेंग का टाय में दिजिए हम चलते हैं पाइल नंबर वन की तर आप लोग मुझे इस्ट्रग्राम पे भी फोलोग कर सकते हैं और मेरे सेकेंड करल के जाके आप आल जो एक साइन रिडिंग भी देख सकते हैं आपको लगता है कि आपके परसन ने आपको दोका दिया है चीट किया है और वो आपको इस लेशंशिप में अकेला छोड़के चले गए हैं बात बताता है कि आपके परसंट प्रास्वर्म मोड से गुजर रहे हैं वो प्रास्वर्म हो रहे हैं आप लोग के पीच में एक न्यू बिगिनिंग स्टार्ट होने वाली बहुत जल्द जल्द जो लग स्टार्ट होने वाला हैं आपके परसन आपके लिए मुझे यह भी नजर आ रहे है कि प्रांस्फर्म होके आपके लिए चेंज होने के लिए तैयार है कि अगर कुछ उसमकी बैट हैबिट से नहीं तो वो उसको छोड़के आपके तरफ आना चाहते हैं एक नया सुरज जो है आपके रिलेशिशिप में खlu होने वाले है है तैया नटा इन फैर्फ जो क्पैसा स्कॉर्पी हो सकते हैं आपके परसंड्ट जमनाई हो सकते हैं खार पूर्द से पूर्ची और निकल के आया है अगर इनके पास कोई चॉइस थी नहीं pray ओप्छ आप ही वो इन्सान है जो इनका त्रू कहीं लॉवब ह् O Merci love Cat यह बताता है कि आपके परसन के बताता है जो आपने यह इसे मसले हैं कुछ यह आपको सचा प्यार करते हैं जो अभी वह आपको एक मर्ण सब्सक्राइब इस भा которой है वो night of cups जो यह बताते है कि आपके person आपके तरफ रश करते हुए आना चाहते हैं और आपको अपना प्यार जो है offer करना चाहते हैं लेकिन hangman यह बताते है कुछ ऐसे circumstances हैं आपके person जहां पर stuck हैं आपके person जो हैं बहुत जादा अपने आप में बहुत जादा है आपके बारे में situation के बारे में सोच रहे हैं कि आपके इंके वीच में ऐसी कौन सी misunderstanding हुई है जो ये इनसान आपको अप्रोच करने से डर रहा है लेकिन इनकी awakening हो रही है जैसे ही ये अपनी awakening से निकलेंगे, इनकी awakening हो जाएगी, ये इंसान आपको अप्रोच करेंगे, तो कि ये इंसान आपके साथ एक new beginning करने के बारे में सोच रहा है, इस वांस ये बताते हैं कि आपके person आप से बहुत जादा physical attraction रखते हैं, और ये आपके साथ एक fresh start चाहते हैं, new start करना चाहते हैं, कुछ time दीजिए, as you say, you terries के महीने में, ये इंसान हो सकते हैं, आपके साथ fresh start कर दे, लेकिन कुछ delays आप दुनों के बीच में हैं, कुछ divine timing है, जो seeds आपने लगाएं हैं, वो seeds का rewards आपको मिलने का वक्त आगिया हैं, लेकिन थोड़ा सा आप patience रखिए, आपके person की अभी spiritual journey में हैं, जब ये spiritual journey से आपने निकलेंगे, इनकी awakening हो जाएंगी, तो हो जाएगी तो ये इंसान आपको अप्रोच करेगा, लेकिन हो सकता है, ये इनसान आपके life से in or out भी रहा हो बहुत जादा, आपके life में आ जाता है और चला जाता है, आपको clarity नहीं देता, in or out वाला इसका behavior है, तो आपको भी यहीं लगता है कि ये इनसान कभी सुदरने वाला नहीं है, तो आप भी बहुत जादा दुखी हो जाते हैं ये चीज़ सोच के, एट ओफ सोर्स भी बताते हैं कि आपके person जो है कहीं stuck है, कोई ऐसी situation उनके life में है, जहां पे वो stuck है, अब हो सकता है को उनका carrier हो, हो सकता है, उनकी life में कोई और person हो, या ये person already married हो, तो ये वहाँ भी कहीं stuck है, वहाँ से निकल नहीं पा रहे हैं, अपने आपको छुड़ा नहीं पा रहे ही, बंद गए हैं, बंधावा मैसूस कर रहे हैं, और ये ही सोच को सकते हैं, आपने इनको block कर दिया हो, आप जो है, इनको जो है, आप clarity लेकि आओगे तो वहीं लाइफ में आना, आप इने cold shoulder दिखा रहे हैं, या या आपके person के energy है, कि आपके person ने आपको block कर दिया है, लेकिन जिसने जिसको भी block किया है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा miss कर रहे हैं, आप दोनों एक दूसरे को, आप दूसरे से बात करना चाहते हैं, दोनों ही एक दूसरे को miss करते हैं, दोनों ही एक दूसरे से बात करने के लिए वेताब है, अगर आपके कहों तो आपके person आपको बहुत ज़्यादा miss करते हैं, आपके बारे में सोचते हैं, है दो Lewis के मुझे यहां पे यहां फिर नज़र आरह रहा है कि आपके परसर दो भोटेंगे यह लगता है उस रजार देन्या आपको यह लगता है फिर द हैं इस ही female स आखे बन करके थोड़ी देर आप इनको पॉजिटिव वाइब सेंड करें, इनको तसवर में लेके आएं, इनका चेहरा और बतलब जिस तरह से आप चाहते हैं कि ये इनसान आपके साथ जैसे के आपके साथ पैच अप कर रहा है, इस तरह से सोच के आप इनका इनके बारे में सोचिए, पॉजिटिव वाइब सेंड कीजिए इनको, तो आप देखिएगा, ये इनसान आपके लाइफ में बहुत जल आजाएगा, मैनिफेस्ट कर सकते हैं आप इस इनसान को, आप अपनी शादी को मैनिफेस्ट कर सकते हैं इस इनसान को, क्योंकि इस इनसान का आप true love है और ये देना भी चाहता है आपको, अपना cup of love, लेकिन जो है, एस इस इनसान आपको बहुत जादा अबंदन्स देखता है, ये देखता है कि आपके पास सब कुछ है, जो एक happy marriage life, couple में इनसान ढूनता है, आपका अपना business हो सकता है, आपका अपना career हो सकता है, आपका अपन कर रहे होंगे, कुछ इस टैप के energy है, और देख लेते हैं, इस इस इनसान की feelings आपके लिए क्या है, seven of twenty करें बताता है, कि आप इनका बहुत जादा wait कर रहे हैं, और ये आपका wait कर रहे हैं, मुझे लगता है, आपने इनको block कर दिया है, शायद जिसने भी जिसको block किया है, वो बंदर बहुत जादा passionately एक दूसरे का wait कर रहे हैं, कि कब ये मुझे unblock करेगा, और कब आएगा अगर इन्हों ने भी block किया है, तब भी आपको बहुत wait करें, कि आप इसी तरह से इनको approach करेंगे, जिसे कहते हैं, ब्लॉक करके पच्टाना, वो वाली energy आ रही है, यहाँ पर, waiting game है, यहाँ पर, time का मसला है, यहाँ पर, communication का मसला है, communication तो आने वारे इस इंसान के तरफ से क आपको एक बार बताती हूँ, लोग कहते है, night of once बहुत जादा प्यार, बहुत जादा प्यार, बहुत जादा प्यार, जी, guys, प्यार होता है, लेकिन कुछ वक, कुछ seconds आना और चले जाना, जितनी जल्दी आता है night, उतनी जल्दी चला भी जाता है, यह बात आप याद पिर आगे हमारे पास, night of swords, यह इंसान आपकी लाइफ में रश्ट करता हुआ आना चाहता है, यह आपस कम्मिनिकेशन करना चाहता है, हो सकता है, वो कम्मिनिकेशन कुछ मीथे अलफास ना हो, कुछ लवी डवी टाइप कम्मिनिकेशन ना हो, लेकिन जो है, यह इंसान आपके लिए, emotions जो है, day by day, develop हो रहे हैं, यह इंसान चाहता है, कि आपके पास आए, एक new beginning का आपके साथ हो, अपना प्यार जो है, emotions जो है, यह इंसान आपको शो करना चाहता है, यह बताना चाहता है, कम्मिनिकेशन देखें, guys, बहुत जल्द इस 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 इसान की आपक यहां पर तीन तीन नाइट्स बता रहे हैं और यहां पर तीन तीन नाइट्स बता रहे हैं और एक परसन आप से कम्यूनिकेशन करना चाहते हैं इनके दिल में आपके लिए डे बाइडे एमोशन जो हैं डेवलप हो रहे हैं आपको पास आएंगे तो शायद फिर दुबारा से वही सब कुछ रोजा लेकिन यह इंसान आपको साथ एक यह उसलिट फांडेशन केम करना चाहता हैं हम उस तरफ जाएंगे पेज्ज अप्सोर्स नज़र निकल के आया तो यह इंसान आपको जो सोचल मेडिया पे स्टॉक करता रहता है तो इस इनसान की यही फीलिंग्स आपस कम्यूनिकेट करना चाहता हैं आपको आना चाहता है कुकि नाइट एनरजी में है नाइट जिजनी जल्दी आता है और जिल्दी चला भी जाता है तो ये थी आप लोगों की डेटिंग अगर आप लोगों सर्याजनेट लिए तो प्लिस कमेंट सेक्शन में ज़रू बताएगा मिलतां गडिंग में पाई हाई पाई नमबर टू जिन्होंने ये वाली डेक्ट स्लेक्ट करी है तो चलिए देखते हैं आपके पार्टनर की करेंट फेलिंग्स क्या है है बहुत हना हम गर्टीव आफ अबोर अधिकांठ अक्ट निकल क्या एं यह निकल क्याई है नइन वन्सक्येट ये इंसान आपको बहुत जद्रूरत देखता हैं ये ना यह ऑनर्स कहांए और अधिक टी निकल क्यांए और यहांप एक चार्मिंग परसनलेटी हैं आपको बहुत जादा सूटर्स हैं आप को यह बीर इंसान मिल सकता है नामसे आप अगर लड़का है तब भी इसन आपको बहुत जादा पसंद्राताा है और विप्सटेल 2025 है यह पर बाउवर के अह定 नहीं हैं यह बहुंद करते हैं कि आप जो है इनको थोड़ा सा कहते हैं आपके पर सन्ट मुझे अपर सरोथ करना बन बंने ने हो शए पर शब्सक्राइब लेकिन बहुत जाद है इस difन का यह बात करता है आपके पर साइंद कम नहीं बैए है नहीं कियो सकते हैं Cancer Pisces Scorpio Aries Scorpio हो सकते हैं आपके परसन लिब्र एक्वेस्ट जमिना टॉरस पर काप्रिकोन हो सकते हैं आपके परसन जो हैं आपसे लोंग डिस्टंस पर रहते हैं आप लोग की हर दफा एक साइकल कंप्रीट हो जाती है आप रही से लेशन्शिप पर नहीं आ पाते हैं जब भी आते हैं तो आप लोगों का ब्रेक अप हो जाता है आप लोग किसी भी तरह से सेपरेशन में चले जाते हैं आप लोग सही तरह से रिलेशन्शिप में नहीं आ पाते हैं इन और आप वाली एनरजी रहती है आपकी यह इनसान आपको अपनी लाइफ मैनिफेस्ट कर कर देता है ऐसा मैजिशन इनसान है ये लेकिन फाइफ उप सोर्स ये बात करता है कि ये इनसान बहुत ज़्यादा घवंडी है बहुत ज़्यादा इगोस्टिक इनसान है ये इनसान अपने मारे में बहुत ज़्यादा ट्रैप है ये इनसान चाहता है कि हर हाल में जित इसकी ह रहा है लेकिन आपको दिखा नहीं आपको शो नहीं कर रहा आपको इपने इमोशन से दिखा रहा है यह दिखा रहा है कि मैं तुम्हें अपनी लाइफ में तभी ले कि आओंगा जब तुम मेरे बताई हुई बातों पर अमल करोगी और जो मैं कहूंगा वो तुम करोगी या क हो सकता है आपसे एज में बढ़े हो या आप एज़ डिफरेंस मुझे यहां पर नजर आ रहा है हो सकता है यह married person को भी impress बताता है कि यह इंसान already married है, इसकी अपनी एक family है और यह इंसान जो है five of source यही है कि यह इंसान वहाँ पर भी खुछ नहीं है, वहाँ पर भी इसके ego clashes चलते हैं और आपके साथ भी ego clashes चलता है इस इंसान के, लेकिन यह इंसान की साथ एक new beginning को manifest कर रहा है, यह चाहता है कि आप इसको approach करें, इसे कुछ ना करना पड़े, यह इसी तरह से अपने थ्रौन पर बैठके, आपके उपर नजर रखता है, आपके उपर focus करते हो सकते हैं, आप लोग अलग culture से हो, अलग different culture हो, different background हो आप लोगों का, लेकिन इस person की न manifest कर रहा है, यह इसान आप से 10 of pentacle चाहता है, और यह इनसान बहुत जादा, इस के केरियर में यह इनसान अच्छा है, इसका भी अपना business हो सकता है, यह इनसान की गवर्मेंट जॉब हो सकती है, जर्ज हो सकता है, पुलिस में हो सकता है, बहुत अच्छी इसकी जॉब नजर यह इनसान चाहता है, कि आपके साथ एक traditional marriage की जाए, लेकिन इसे लगता है, कि आप इसकी बातों पे जो है, बिल्कुल पे दिहान नहीं दे रही है, और इससी वज़ा से इस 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 इसान का बहुत जादा दिल दुखाव है, और यह इनसान जो है, दुखी आपको मिस्स कर और यह इनसान भी आपको अपनी life manifest कर रहा है, कुईन ओफ पैंटिकल, कुईन निकल के आई हैं दोनों दफ़ा में, यहाँ पे जो third party situation हो सकती है, यह इनसान आप में ही दोनों qualities देखता है, यह इनसान यह देखता है, कि आपका अपना business है, आप भी well subtle है, आप भी अच्छी families है, आप भी आपका पहनने औरने का style बहुत अच्छा है, और आप इस इनसान का weight कर लेंगी, इसे लगता है, और हो सकता है, अगर आप भी married है, यह person भी married है, someone else, आप भी किसी और के साथ married है, आप परसन भी किसी और के साथ married है, और आप दोनों का extra marital affair चल रहा है, यहाँ आप यह भी नजर आ रहा है, आप का भी अपना सारा focus अपने pentacle पे है, इस इनसान को लगता है, आप इसे entertain नहीं कर आ रही है, लेकिन आप इसका weight कर रही है, आप इससे commitment मांग रही है, यह सब यह इनसान जानता है, एस ओफ pentacle निकल क्या है, यह इसान आपको stability offer करना चाहता है, यह इसान आपके साथ एक दुबारा से हमाई king of swords मिला है, तो यहाँ पर देखे पहले हमें the emperor और the queen of wands मिली थी, अब हमें मिला है king of swords और हमें मिली है queen of pentacle, तो आप दोनों ही मुझे यहाँ पर someone else marriage नजर आ रहे हैं, और दोनों ही अपनी marriage life सा खुछ नहीं नजर आ रहे एक तो situation यह है, और दोसी situation यह है कि आपके person आपको cold shoulder दिखा रहे हैं, आप से बात नहीं कर रहे हैं, आप से communication नहीं कर रहे हैं, लेकिन यह इंसान आप से communicate करेगा, और वो communication कुछ ज़्यादा, वीठेल फास नहीं होने वाले, कुछ argue होने वाले हैं, लेकिन कुछ पास भी option है, वो दोनों ही ट्रॉप करकी इंसान आपके तरफ आना चाहता है, क्योंकि हमें आखनों मिला है, इस इंसान आपको साथ victory चाहता है, आपके साथ मैंने कहा ना कि एक happy marriage life चाहता है, traditional marriage करना चाहता है, इंसान हर हाल में आपको जीतना चाहता है, किसी भी कीमत पर चाहता है, तो इस इंसान की true intentions यहीं है, इसकी feelings यहीं है, कि इंसान आपके साथ अपनी new beginning manifest कर रहा है, आपके साथ शादी करना चाहता है, आपके साथ settled on होना चाहता है, लेकिन यह किसी भी कीमत पर जुपने के लिए तयार नहीं है, आप यह बात याद रखिएगा, यह यह card, magician card भी बताते हैं, कि इंसान आपको अपनी life manifest कर रहा है, आप थोड़ा सा patience रखिए, तो यह इंसान आपको खुद manifest करेगा, अपनी life का, अपनी life का, the lovers card भी यहीं बताता है, कि आपके person के पास choices है, लेकिन आप इसका true love है, यह दोनों situation में जगल करना चाहता है, और द